नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। तो दोस्तों आज मैं आपको irctc स्टॉक के बारे में एक नई चीज़ बताने वाला हूं। अगर ऑलरेडी आपने irctc का स्टॉक बाय कर रखा है दोस्तों, तो आपको एवरेजिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको करना क्या है। तो यहां पर देखिए, मैं आपको पिछले सिक्स मंथ का चार्ट बताने वाला हूं, जहां पर आप अगर यहां पर बात करते हैं रिटर्न की, तो 25% के आसपास के रिटर्न जो है देखने को मिले दोस्तों, यानी कि 25% के रिटर्न देखने को मिले। और वहीं अगर बात कर लेते हैं दोस्तों हम आज की, तो आज आपको स्टॉक प्राइस सात सौ इक्यावन रुपये नब्बे पैसे के आसपास देखने को मिल रहा है। और बात करते हैं मैक्सिमम गिरावट की, तो यहाँ पर आप देखेंगे जो मैक्सिमम गिरावट इस स्टॉक में आपको देखने को मिली वो यहाँ पर देखने को मिली थी सात सौ अड़तीस रुपये, यानी कि जिन निवेशकों ने सात सौ अड़तीस रुपये पर irctc का स्टॉक्स बाय किया था उनके लिए प्रॉफिट का सौदा है दोस्तों, क्योंकि हो सकता है कि इससे भी ज़्यादा गिर जाए, ऐसा नहीं है, ये स्टॉक मार्केट है, इससे भी ज़्यादा गिर सकता है, पर जब रिकवर करेगा दोस्तों तो आपको पता है कि 800, 900, हज़ार रुपए के लेवल ये छू लेगा। उसके बाद जो लोग यहाँ पर निचले लेवल पर बाय करेंगे उनके लिए बहुत ही अच्छे रिजल्ट साबित हो सकते हैं। बात कर लेते हैं दोस्तों कि इसको बाय कैसे करना है। जैसे मैंने आपको बताया कि irctc में आपको एवरेजिंग नहीं करनी है, तो देखिए यहाँ पर उन निवेशकों के लिए सबसे अच्छे रिजल्ट देखने को मिलने वाले हैं। तो आपके पास अगर दो Demate Account हैं, दो Demate Account हैं, तो आप यहाँ पर कोशिश करिए, अगर आपके पास पहले से एक Demate Account है उसमें आपने irctc का जो स्टॉक बाय कर रखा है और वो अगर आपने ऊपरी लेवल पर बाय कर रखा है दोस्तों, तो आप बिल्कुल भी एवरेजिंग ना करें। अगर एवरेजिंग करेंगे तो स्टॉक प्राइस आपको फिर से ऊपर या नीचे देखने को मिलेगा और आपको ऐसा लगेगा कि मेरे को कोई भी प्रॉफिट नहीं हो रहे हैं। आप दूसरे Demate Account में दोस्तों irctc का स्टॉक बाय कीजिए, 750 से नीचे की लेवल पर आप बाय कीजिए। हो सकता है आज शाम तक स्टॉक प्राइस आपको 730-40 के आसपास देखने को मिल जाए, क्योंकि कंटिन्यू आप देख सकते हैं यहाँ पर गिरावट है और आज लगभग 6% के आसपास की गिरावट देखने को मिल रही है और गिरावट कंटिन्यू बनी हुई है दोस्तों। वजह क्या है तो आपको पता है रूस एंड यूक्रेन का वॉर, वर्ल्ड वॉर थ्री की बात चल रही है दोस्तों। यहाँ पर रशिया ने साफ कह दिया है कि अगर रशिया को मिटाने की कोशिश की गई तो रशिया के बगैर दुनिया का वजूद बेकार है, यानी कि अगर रूस है तो दुनिया है और रूस नहीं है तो दुनिया नहीं है दोस्तों, क्योंकि आपको पता है दुनिया में सबसे ज्यादा परमाणु बम सिर्फ और सिर्फ रूस के बाद है, उसके पास अमेरिका के पास है। तो यहाँ पर न्यूक्लियर बॉम्ब की बात चल रही है, तो उसी से रिलेटेड मैं आपको बताने वाला हूं। अगर आप irctc के स्टॉक्स बाय करना चाहते हैं गिरावट में तो बहुत ही अच्छे संकेत है दोस्तों। पर अगर आपके पास दो Demate Account हैं तो जिस Demate Account में आपने ऑलरेडी खरीद रखे हैं तो उसमें एवरेजिंग ना करके आप दूसरे Demate Account में स्टॉक बाय करें। उसके बाद जब स्टॉक मार्केट में आपको तेजी दिखाई दे तो आपने जो स्टॉक ऑलरेडी ऊपरी लेवल पर बाय कर रखे हैं आप उनको बेचकर सेल करके आप वहां से अपना पैसा निकाल लीजिए। तो यहां पर ऐसा होगा कि आपने इन्वेस्टमेंट भी कर दी और आपको लॉस भी नहीं होगा, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता है कि स्टॉक प्राइस आपको ऊपरी लेवल पर देखने को नहीं मिले, क्योंकि 800, 900, 850, 890 के आसपास की जो टारगेट है बीच बीच में देखने को मिले, आप यहां पर देख सकते हो आठ सौ छप्पन, आठ सौ पचास। तो अभी अगर सात सौ, सात सौ पचास लेवल के टारगेट आपको देखने को मिल रहे हैं, आंख बंद करके बाय कर लीजिए दोस्तों। और जैसे ही आपको साढ़े आठ सौ के लेवल देखने को मिलेंगे आने वाले दो चार दिन में, ऐसा हो नहीं सकता कि नहीं देखने को मिले, तो ऊपरी लेवल के आप सेल आउट कर दीजिए और ये आपके रह जाएंगे। तो एवरेजिंग ना करें। अगर मान के चलिए किसी ने कोई स्टॉक आज की तारीख में दो हज़ार में खरीद रखा है मान के चलिए, और आज उसकी वैल्यू हो चुकी है दोस्तों बारह सौ रुपये, क्योंकि बहुत नीचे एवरेज प्राइस आ चुके हैं। जैसे कि आप डी मार्ट देख लीजिए, नौकरी डॉट कॉम देख लीजिए, बहुत नीचे आ चुके हैं। तो वहां पर एवरेजिंग करना बेवकूफ़ी वाली बात है। तो उस कंडीशन में आपके पास अगर दो Demate Account हैं तो दूसरे Demate Account में आप बाई कीजिए। जैसे ही एवरेज जैसे ही स्टॉक मार्केट में प्राइस ऊपर देखने को मिलेगा तो ऊपरी लेवल के जो Demate Account में आपके इन्वेस्ट जो भी स्टॉक्स हैं उनको आप सेल कर दीजिए। तो इस तरीके से आप लो लेवल पर स्टॉक भी बाय कर लेंगे और आने वाले समय में आपको मुनाफा भी अच्छा देखने को मिलेगा। तो एवरेजिंग ना करके आप किसी दूसरे नए Demate Account में स्टॉक बाय करके चलेंगे तो बहुत अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। क्योंकि दोस्तों यहां पर मैं आपको बताऊं, एवरेजिंग करते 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 पूरा पैसा खत्म हो जाता है और आपके जो स्टॉक प्राइस हैं वो फिर भी आपके ऊपर ही देखने को मिलते हैं। तो उसके लिए, उससे बचने के लिए आपके पास दूसरा Demate Account होना चाहिए और इस गिरती मार्केट में दूसरे आप जो आपका दूसरा Demate Account है उसमें आप स्टॉक बाय करके चलेंगे तो आने वाले छह सात महीने के बाद बहुत अच्छे रिटर्न आपको देखने को मिल सकते हैं दोस्तों। तो आशा करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching video.